हेलो दोस्तों, welcome back to my channel और मैं हूँ सुजाता। तो दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कि कैसे आप अपने किचन के डस्टर्स को क्लीन कर सकते हो, किचन के क्लीनिंग के जो कपड़े होते हैं उन्हें कैसे क्लीन कर सकते हो। क्योंकि कुछ टाइम बाद क्या होता है, वो क्लीनिंग करते करते उसमें बहुत अजीब सी चिकनाहट हो जाती है और वो चिकनाहट बिल्कुल नहीं जाती और आपको वो डस्टर क्या होता है, फेंकने पड़ते हैं उन कपड़ों को। तो मेरे कुछ ये किचन क्लीनिंग के डस्टर्स हैं जिन्हें मैं अपने रोज़मर्रा के किचन को साफ़ करने में यूज़ करती हूँ। तो हम क्या करते हैं, ज़्यादातर उन्हीं कपड़ों से अपना गैस को भी क्लीन कर लेते हैं, उसी से अपना प्लेटफॉर्म भी क्लीन कर लेते हैं, उसी से टाइल्स को क्लीन करते हैं और वो पूरी तरह से इतना चिपचिपाहट भरा हो जाता है कि उसको टच करने में भी कितने में साफ़ करो ना, वो बिल्कुल अच्छे से साफ़ नहीं नहीं होता है। तो चलिए इन्हें साफ़ करने का तरीका मैं आज आपके साथ शेयर करूँ। तो जो भी आपके किचन के डस्टर होते हैं, तो देखिए जैसे मेरे डस्टर ने कितने गंदे हो चुके हैं, भले इनमें चिपचिपाहट नहीं है क्योंकि इन्हें समय टू समय मैं साफ़ करती रहती हूँ, टाइम टू टाइम क्लीन करती रहती हूँ। तो आपको क्या करना है इन्हें साफ़ करने के लिए, आपको लेना है एक बर्तन, चाहे आप प्लास्टिक की छोटी सी बकेट ले लीजिए, यहाँ पे मैं ये मग ले रही हूँ, बट एल्यूमिनियम का कोई भी बर्तन नहीं लीजिएगा क्योंकि जब आप इन्हें इसमें भिगाएंगी तो इसमें एक अजीब सी परत जम जाती है, काली सी परत जम जाती है, जैसे पानी बॉईल करते हैं एल्यूमिनियम के बर्तन में, उस टाइप की परत जमने लग जाती है। तो आप स्टील का या आप इस टाइप के प्लास्टिक का कंटेनर ही लीजिए। इसमें आपको क्या डालना है, इसमें आपको कम से कम तीन चम्मच, तीन बड़े चम्मच आप डिटर्जेंट पाउडर ले लीजिए। जो भी आप अपने घर में डिटर्जेंट पाउडर यूज़ करती हैं कपड़े धोने में, वो आपको लेना है। तो डिटर्जेंट आपको ले लेना है। उसके बाद आपको क्या चाहिए यहाँ पे, अगर दोस्तों आपके कपड़ों में बहुत ज़्यादा स्मेल आ रही है, होता है कि रोटी के कपड़ों में स्मेल आती है, आप क्लीनिंग करते करते स्मेल आती है, तो आप उसमें थोड़ा सा शैम्पू भी डाल सकती हैं, उससे एक अच्छी सी महक आएगी। यहाँ पे मैं डिटॉल भी ले रही हूँ, डिटॉल से भी अच्छी महक आती है, साथ में ये जितने भी इसकी बैक्टीरिया होंगे उसको फिनिश करने में ये बहुत ज़्यादा मदद करेगा। और अब इसमें थोड़ा सा एकदम खौलता हुआ आपको गर्म पानी लेना है, जिससे ये जो हमने डिटर्जेंट डाला था वो अच्छे से मिक्स हो जाएगा। पहले इसे हम अच्छे से घोल लेंगे जिससे डिटर्जेंट अच्छे से मिक्स हो जाए। तो देखिए ये पानी में पूरी तरह से डिटर्जेंट मिक्स हो चुका है। अब हमें एकदम गर्म पानी लेना है, खौलता हुआ गर्म पानी हमें ले लेना है। पानी इतना ले लीजिएगा कि जो आपके जितने भी ये कपड़े हैं किचन के क्लीनिंग के, वो पूरी तरह से भीग जाएं। अगर आपको लगता है इससे भी मेरे कपड़े क्लीन नहीं होने वाले तो थोड़ा सा आप इसमें विनेगर डाल सकती हैं, बट मुझे ऐसा लगता है कि विनेगर डालने की आपको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप इसी मेथड से भी इसको क्लीन करेंगी तो बहुत अच्छे से क्लीन होगा। तो अब आपको इसमें सारे अपने कपड़े डाल लेने हैं, जो भी ये क्लीनिंग के कपड़े हैं, बट सावधानी पूर्वक आप डालिएगा कि आपका हाथ ना जले गर्म पानी से। अब मैं एक स्पून की सहायता से ही इसे इसमें डिप कर लूँगी अच्छे से।
तो देखिए पूरी तरह से भीग चुका है, बट मुझे ऐसा लगता है कि थोड़ा सा पानी कम है तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी और डालूँगी कि पूरी तरह से इसमें भीग जाए। अब ये पूरी तरह से मैंने इसको भिगाने के लिए रख दिया है। अब आपको इसे ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है कि आपको ब्रश मारना है, कुछ मारना है, ऐसा कुछ नहीं है। अब आप इसको क्या करिए, इसको ऐसे ही छोड़ दीजिए। ओवरनाइट छोड़ेंगे तो सबसे ज़्यादा अच्छा है, अगर बहुत ज़्यादा गंदे कपड़े मिनिमम आप इसको कम से कम चार से पाँच घंटे छोड़ दीजिए। जब आप सुबह का ब्रेकफास्ट बनाती हैं या दिन का खाना बनाने आती तो उस टाइम पे वॉश कर लीजिए, दिन के खाने के टाइम पे भिगाने रख दीजिए। तो रात का खाना बनाने आती हैं किचन में तो उस टाइम पर इन्हें वॉश कर लीजिए। अब मैं इन्हें ऐसे ही छोड़ दूँगी। तो देखिए मैंने इसे ऐसे ही छोड़ने में कम से कम चार या पाँच घंटे ऐसे ही छोड़ दिया है। बट मेरे जो भी ये किचन के कपड़े थे ये इतने गंदे नहीं थे। अगर आपके कपड़े बहुत ज़्यादा गंदे होंगे तो इसमें एक अजीब सी परत जम जाएगी ऊपर। जैसे आपने देखा होगा कि ऑयल या डालडा हम किसी चीज़ में डालते हैं तो वो चिकनाहट भरी परत आ जाती है ऊपर। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे थोड़ा सा गर्म पानी लेके उसको और अच्छे से मसलना है या धुलना है इनको। तो इस पानी को मैं अच्छे से गिरा दूँगी तो आप देख सकते हैं कितना गंदा पानी इससे निकला है इन डस्टर से। अब क्या करना है आपको, इसमें थोड़ा सा गुनगुना पानी लेना है। आपको इनको गर्म पानी से ही वॉश करना है, ठंडे पानी से बिल्कुल वॉश मत कीजिएगा। फिर मैं इन्हें अच्छे से मसल लूँगी इन कपड़ों को कि इसकी जितनी भी गंदगी है, जितना भी हमने इसमें डिटर्जेंट वगैरह डाला था वो अच्छे से क्लीन हो जाए। और इस तरीके से ही आपको इसे वॉश करना है। अब मैं इन्हें सिंक में ही वॉश करूँगी क्योंकि मैं किचन में ही इन्हें वॉश करती हूँ। और मैं इसमें हल्का गर्म पानी से इन्हें, गीजर के पानी से ही इन्हें वॉश करूँगी यहाँ पे। तो आप देखेंगे इनकी जितनी भी चिकनाहट है ना दोस्तों, आराम से निकल जाएगी। आपको बिना रगड़े, बिना मेहनत करे आपके जितने भी किचन के डस्टर होंगे वो आराम से क्लीन हो जाएंगे। तो मैंने ये सारे के सारे अच्छे से वॉश कर लिए हैं। अब क्या करना है दोस्तों, ये जब अच्छे से वॉश हो जाए तो आप देख सकते हैं कितने अच्छे से क्लीन हो चुके हैं। इसमें किसी भी प्रकार की चिपचिपाहट नहीं है। पूरे ये एकदम सूखे से होते हैं ना, एकदम ड्राई टाइप के, उस टाइप के लग रहे हैं। इसमें कोई भी चिपचिपाहट नहीं है। ये इनके दाग हैं, ये ऐसे नहीं जाएंगे इससे, इस पानी से। तो अब आपको क्या करना है दोस्तों, कहीं पे भी धूप में इन्हें सुखा लीजिए। धूप में सुखाने के बाद आप देखेंगे ना, ये प्रॉपर बहुत अच्छे से आपके डस्टर दोबारा यूज़ के काम आ सकते हैं, मतलब अगर वो बहुत फेंकने लायक स्थिति में थे। और एक चीज़ और दोस्तों कि आप मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिखिए कि आपकी किस टाइप की वीडियो आप देखना चाहते हैं या आपकी कोई प्रॉब्लम्स है, और जिसमें मुझे सबसे ज़्यादा कमेंट्स आएंगे जिस टाइप की वीडियोस के लिए, तो वो वीडियो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगी। I hope दोस्तों आज का ये वीडियो आपको पसंद आएगा। तो वीडियो पसंद आएगा तो आपको क्या करना है, एक लाइक करना है और मुझे कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बताइए कि दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा। तो अब मिलते हैं दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।